Hello, hi, namaskar, welcome to my channel Stay Perfectly Imperfect. And yes, we have successfully completed three weeks of transformation. And पहले दो वीक्स आपको मैंने video शेयर किए थे कि मेरे पहले दो वीक कैसे गए थे और मैंने बहुत कुछ प्लान किया था थर्ड वीक के लिए, जैसा कि मैंने अपने सेकेंड वीक के video में शेयर भी किया था। बट you know कहते हैं ना कि हम बहुत कुछ सोचते हैं, बहुत कुछ प्लान करते हैं, बट होता कुछ और ही है। तो वो सारी प्लानिंग्स मैंने दो दिनों तक सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट की, बट थर्ड डे कुछ ऐसा हुआ कि मेरी पूरी प्लानिंग पे पानी फिर गया। एक्चुअली what happened कि थर्ड डे पे when I was going to gym in the morning, I met with an accident. तो एक्सीडेंट की वजह से मेरे पैर में, मेरे लेग में इंजरी हुआ। मैं कहीं आपको दिखाऊंगी। वो एक्चुअली मेरे को बिल्कुल घुटने में चोट लगी, जिसकी वजह से I was not able to walk properly. तो वो एक सबसे बड़ा सीन हो गया। एंड एट that day जब मैं गिरी उस दिन मुझे बहुत पेन था पैर में, पहले दो दिन, मतलब उस दिन, and like what I am talking about is Wednesday and Thursday. Wednesday Thursday मुझे बहुत ज्यादा पेन था पैर में। I was not even able to walk properly. तो इतना ज्यादा प्रॉब्लम हुआ कि workout तो कॉम्प्रोमाइज हुआ ही हुआ। एंड uh, क्योंकि मैं अपना खाना खुद कुक करती हूँ, I was not able to cook. But मैं आपको कुछ चीजें जरूर बताना चाहूंगी जो इस एक वीक में मैंने फील की हैं और मुझे ऐसा लगता है ये मेरे साथ नहीं है, किसी के साथ भी हो सकता है कि आपके साथ कुछ ऐसी अनप्लान्ड चीज हो जाए जो कि आप आ, क्या कहते हैं, जो कि आपने सोचा भी नहीं हो, आप कुछ और प्लान करके चल रहे हो और कुछ और ही हो गया हो। तो मैं वही छोटी छोटी अपने एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहती हूँ। जैसे कि ये पहली चीज कि मैं workout नहीं कर पा रही थी, मुझे पता था, तो मैं अपनी मेंटेनेंस जो मेरी बी एम आर और मेंटेनेंस कैलोरी था मैं उसी के आसपास खा रही थी, उससे ज्यादा नहीं खाया मैंने, क्योंकि मैं पहले workout कर रही थी तो मैं थोड़ा सा सौ कैलोरी का बफर रखती थी। बट मुझे पता था कि मैं अभी इंजर्ड हूँ, मैं चल नहीं सकती हूँ, मैं वॉक भी नहीं कर सकती। इवन मैंने फर्स्ट टू डेज में तो फाइव थाउजेंड स्टेप भी नहीं चले। तो उस हिसाब से मैंने अपनी कैलोरीज को थोड़ा कम साइड रखा। एंड यस, मैंने बाहर से खाना ऑर्डर किया था, बट उस चीज में भी आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप बाहर से खाना ऑर्डर करते हो तो that should be very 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 precise. मतलब आपको सोच के दिमाग से काम करना होगा इस जगह पे, क्योंकि क्या होता है एक्सरसाइज बंद होती है ना तो हम क्या करते हैं मैक्सिमम टाइम पे हमारी डाइट को भी कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं। बट वो ही चीज तो सम, समझनी होती है हमें कि अगर एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं that means we have to take care you know a lot of things while eating anything. Okay, तो मैंने क्या किया, सबवे से मैंने सैलड ऑर्डर किया था। मैंने ट्राई किया कि मैंने जो सैलड ऑर्डर किया उसमें जो मैं सॉसेज यूज़ कर रही हूँ वो मतलब आ, बहुत ज़्यादा ना लूँ, ठीक है, पहली चीज़। और सबवे का कैलकुलेशन क्योंकि इजीली अवेलेबल है, ऑनलाइन भी है, जिसे आप कैलकुलेट कर सकते हो कि इसके एक सब का कैलोरी कितना होता है। तो मैंने उसी अंदाज से वो आ, सब ऑर्डर किया था। एक दिन सिर्फ सैलड ऑर्डर किया था और बाकी सारी कैलोरीज को मैंने ऐसे रेडी टू ईट वाले फूड से रिप्लेस किया, क्योंकि मैं नहीं थी कुक करने की हालत में। तो मैंने क्या किया कि उस दिन म्यूसली खा ली दूध के साथ, क्योंकि उसमें कुछ कुक नहीं करना पड़ता है। ओट्स खा लिए, दूध पी लिया, ऐसे करके मैंने अपने पूरी बजट की कैलोरी को मेंटेन करके रखा। तो वो दो जो ये जो मेरे लास्ट के तीन चार दिन गए हैं, आज संडे था, आज मैंने थोड़ा सा वॉक किया, कल भी मैंने थोड़ा वॉक किया, अपने दस हजार स्टेप्स कंप्लीट किए। जितना मेरे तरफ से मैं दे पाई मैंने उतनी कोशिश करी कि मैं अपने अपने तरफ से जो भी एटमोस्ट कर सकूं वो करूं, तो वो मैंने ट्राई किया। एंड मैंने आज सुबह जब अपना वेट मेजर किया तो बात ये थी कि जो ना मेरा वेट बढ़ा बट ना मेरा वेट कम हुआ। तो एक्चुअली मेरे माइंडसेट में यही था, क्योंकि मैं इसीलिए उस हिसाब से खा रही थी कि ना मेरा वेट बढ़े ना मेरा वेट घटे। देखो अब हमारे हाथ में था, मैंने कुछ और सोच के जर्नी स्टार्ट की थी कि मैं डे बाय डे इसको इम्प्रूव करूंगी, बट कुछ भी हो सकता है यार लाइफ में आपके साथ, और it's life. अब जो हो गया उसके लिए दुखी होने की जरूरत नहीं है, ना परेशान होने की, यार मेरी मेरा जो है वो जर्नी इम्पैक्ट हो गई, मेरा workout इम्पैक्ट हो गया, मैं उतना नहीं कर पाई जितना कर सकती थी, ठीक है। बट आप एक जो सबसे बड़ी चीज है कि आप थॉटफुल ईटिंग कर रहे थे, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको भी करनी चाहिए। तो मैं ये सिर्फ आपको इसलिए बता रही हूँ कि कभी आपके साथ अगर ऐसा हो तो बस इतना ध्यान रखो कि अगर workout कॉम्प्रोमाइज हो रहा है तो आप थोड़ा सा अपने बी एम आर के अराउंड ही खाओ, उससे ज्यादा जाने की कोशिश मत करो, क्योंकि ज्यादा जाओगे और workout नहीं है तो गेन होने के चांसेस हैं, क्योंकि हमारा टी डी ई बिल्कुल नहीं रहता है, तो कैलोरी डेफिशिएंट ही नहीं बन पाता है, तो वो एक प्रॉब्लम है। तो बस मैंने इसलिए सोचा, मैं आज का पहले ये video नहीं बनाने वाली थी ब्लॉग पर, मैंने सोचा कि नहीं यार मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि ये रियल टाइम प्रॉब्लम्स है और ये किसी के साथ भी हो सकती हैं, किसी के भी साथ। तो बस ये याद रखो, बिल्कुल फ्रस्ट्रेटेड होने की जरूरत नहीं। देखो बुरा बहुत लगता है, मुझे भी बहुत ज्यादा लगा था जिस दिन मैं गिरी, मैं रो रही थी, इसलिए नहीं कि मुझे चोट लगी, इसलिए कि मेरा workout कॉम्प्रोमाइज हुआ और आने वाले चार दिन भी होने वाला है। बट फिर मैंने रियलाइज किया कि ठीक है, it's part and parcel of your life यार। आज आप कर रहे हो ये जर्नी स्टार्ट, आप तो इस जर्नी में थ्रू आउट रहने वाले हो ना आगे तक, तो ऐसा आगे भी हो सकता है, तो कोई बात नहीं, ठीक है। Just give it some time, give it some time कि आप अपने आप को कंट्रोल करके रिलैक्स कर पाओ। बस एक डीप ब्रेथ लो और सोचो कि जो हो गया वो हो गया, अब जो करना है वो मुझे करना है और मैं इसमें से जो बेस्ट कर सकती हूँ या कर सकता हूँ वो मैं करूंगा। तो बस मैंने भी वही किया है। बट ठीक है, मैं आपको एक चीज शेयर कर रही हूँ कि ना मेरा वेट बढ़ा है, मेरे इंचेस में भी कोई चेंज नहीं आया। तो मेरा जो इस वीक का टारगेट था कि I just have to stay at the weight, जो मेरा नेक्स्ट वीक था, तो मैं उस वीक पे रही, उस वेट पे रही, तो I am happy with the progress. And yes, from tomorrow onwards, अभी भी मेरे इंजरी है पैर में जो कि पूरी तरीके से हील नहीं हुई है, बट मैं फिर भी थोड़े से प्रिकॉशन लेते हुए कल से जिम स्टार्ट करूंगी, workout स्टार्ट करूंगी, ताकि आ, मेरा जो जर्नी है, जो प्रोग्रेस है वो और हैम्पर ना हो। And yes, next next week का मैं होप करती हूँ कि नेक्स्ट वीक का व्लॉग जो होगा वो बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगा। इस वीक में मैं आपके साथ छोटी छोटी चीज़ें शेयर करती हूँ। मैंने एक दो दिन डेडलिफ्ट और बेंच प्रेस किया था, उसके डूज और डोंट्स आपके साथ शेयर करती हूँ मैं। आप देखो कि किस तरीके से डेडलिफ्ट और बेंच प्रेस करते टाइम क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या चीज़ों का दिमाग में रखना है, तो वो आपके साथ मैं शेयर कर रही कर रही हूँ आगे वाले वीडियोस में। मैं ट्राई करूंगी कि मैंने क्या क्या खाया ये वीक में, मैं वो भी आपके साथ शेयर करूं, और क्या टाइप का workout मैंने अभी किया, कितने स्टेप्स वॉक किए, तो ये सारी चीज़ें जो भी डिटेलिंग है वो मैं आगे के पार्ट पे video के शेयर करूंगी आपके साथ। So let's move to the other part of the video. Okay, so अब टाइम है टिप का। सो टिप नंबर थ्री है, if you can not avoid Uh, you know eating outside or a situation arise where you have to eat, like मेरी सिचुएशन में, तो क्या करना चाहिए आपको, क्या क्या दिमाग में रखना चाहिए। जो पहली चीज है वो ये है, you have to select protein rich food at the first place, ठीक है। तो ट्राई करो, जैसे प्रोटीन रिच फूड्स होते हैं उसको पहले आपने आ, मतलब जो भी आप अगर बाहर से ऑर्डर कर रहे हो या कहीं बाहर खाने जा रहे हो तो वो चीजों को ऐड करो, जैसे paneer tikka, chicken tikka and all the tikka kind of फिश टिक्का, जिसको मतलब बहुत ज्यादा ऑयल यूज नहीं होता है and they are protein rich sources, ठीक है। सोया की कुछ टिक्की हो, ऐसा कुछ करके सोया चाप खा सकते हो which is cooked in very not soya chaap, tandoori soya uh, जो कि बहुत कम ऑयल में बना हो। तो पहले ये चीजें चूज कर सकते हो आप। उसके अलावा आपको दूसरी बात ध्यान में रखनी है कि आपको उस पूरे दिन में, जैसे फॉर एन एग्जांपल आप सुबह या सुबह आप बाहर खा रहे हो, ठीक है, और मे बी इवनिंग में भी बाहर खा रहे हो, तो ट्राई करो कि आप जो होलसम फूड है, मतलब सैलेड्स खाओ या ऐसी सारी चीजें खाओ जो थोड़ी फिलिंग हो, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हो, वो खाने की कोशिश करो। मतलब कुल मिला के इतना कहना चाह रही हूँ कि अगर आपको बाहर खाना भी है तो आपको थॉटफुल ईटिंग करनी पड़ेगी। आपको पहले सबसे पहले अपने प्रोटीन के सोर्स को कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आप बाहर खा भी रहे हो तो आप वे पी लो ताकि आपका जो प्रोटीन का रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो जाए। उसके अलावा अगर आपको बाहर खाना है तो आप टिक्का एंड ऑल ये सारी चीजें खा सकते हो। उसके अलावा अगर बाहर जा रहे हो तो please avoid sugar and junk foods, मतलब शुगरी जो ड्रिंक्स होती हैं, जैसे हमको लगता है कि लेमनेड पी लेते हैं, लेमनेड में बहुत ज्यादा शुगर होती है, अगर पीनी भी है तो लेमनेड में शुगर को अवॉइड करवाओ, मना करो कि शुगर ना डालें। आप जीरो कैलोरी ड्रिंक्स पे जा सकते हो, डाइट कोक पे जा सकते हो अगर आपको पीना है तो। ये मैं सिर्फ डाइट कोक का एग्जाम्पल तब दे रही हूँ अगर आप बाहर जा रहे हो और आपको कुछ पीना ही है और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो you can have diet Coke, ठीक है, वो आप पी सकते हो। जस्ट सिंपल नींबू पानी, सोडा पी सकते हो विदाउट शुगर। तो ट्राई करो कि ये जो जो आप नॉर्मल रूटीन में जो चीजों को अवॉइड करते हो वो चीजों को अभी भी अवॉइड करो। There are a lot of healthy options out there. आप चाहो तो कुछ पीनट चाट खा सकते हो, ऐसी टाइप की चीजों को चूज करो जिसमें प्रोटीन हो, क्योंकि प्रोटीन जो है वो आपको फुल फील कराता है काफी टाइम तक as compare to carb and fat. तो ये चीज का आप ध्यान रख सकते हो। सो I hope आपको मेरी आज की टिप पसंद आई होगी और ये व्लॉग भी आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो मेरे बाकी के व्लॉग्स भी देखो और मैंने आने वाले व्लॉग्स भी देखो। मेरा instagram अकाउंट है वाइब इनटू fitness, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगी, आप उसको जाके फॉलो करो, क्योंकि वहां पे मैं अपनी डेली की डेली के अपडेट्स बताती हूँ, मैं क्या खा रही हूँ लंच में, क्या डिनर में क्या, कुछ कुछ मैं रेसिपीज भी शेयर करती रहती हूँ जो मैंने खुद के एक्सपीरियंस से बनाई है, जो मुझे लगता है कि बोरिंग फूड को एग्जॉटिक है या थोड़ा सा अच्छा बना सकता है, खाने लायक बना सकता है, वैसे टाइप का, तो मैं वो भी करती हूँ। तो आप प्लीज जाओ जाओ मेरे instagram हैंडल को जरूर से फॉलो करना। And at last but not least, I just want to say one thing, believe in the philosophy of loving yourself. Bye bye.